गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे आपका Kingdom Monera के ही बारे में, types of bacteria on the basis of their shape and then on the basis of flagella. ठीक है, तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखो बेटा, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं types of bacteria on the basis of their shape, कि शेप के बेसिस पर बैक्टीरिया के कितने टाइप्स है। तो एनसीईआरटी में भी हमने पढ़ा था इसको पहले। बेसिकली हम इनको चार कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। कॉकस, कॉकस की ही प्लूरल फॉर्म होती है बेटा कोकाई। बैसिलस, बैसिलस की प्लूरल फॉर्म होती है बैसिलाई। That means एक सिंगल बैसिलस है तब तो हम बैसिलस बोलते हैं, और बहुत सारे हैं तो बैसिलाई बोलेंगे। इसी तरीके से विब्रियम की प्लूरल फॉर्म होती है विब्रियो, और स्पाइरिलम की प्लूरल फॉर्म होती है स्पाइरिला। यहां पर मैंने इनके डायग्राम्स एनसीईआरटी वाले बना दिए हैं। कॉकस का मतलब होता है कि यहां पर इसकी शेप कैसी होगी, स्फेरिकल होगी। कॉकस जो बैक्टीरिया होते हैं they are spherical in shape. ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका बैसिलस। बैसिलस जो बैक्टीरिया है they are rod shaped. इनकी शेप कैसी होती है, रॉड शेप के होते हैं। ठीक है, विब्रियम जो है ये आपको दिखाई दे रहे हैं, ये कैसी शेप है, कॉमा शेप के हैं, they are comma shaped. And spirillum जो है इट इज स्पाइरल शेप्ड का होता है। स्पाइरिलम कैसा होता है, स्पाइरल शेप्ड का होता है। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। ये, अ, शेप के बेसिस पर हमने कैटेगराइज कर लिया था। एनसीईआरटी का पोर्शन हमने सबसे पहले किया है, तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग तो इतना ही दिया हुआ है। अब हम चलते हैं इसके डिटेल की तरफ। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कॉकस की। तो कॉकस जो बैक्टीरिया है they are smallest bacteria. जो हमारे बैक्टीरिया है उनमें से स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया कौन से हैं, कॉकस। दूसरा, ये स्मॉलेस्ट होने के साथ साथ हाईली रेजिस्टेंट भी होते हैं, मतलब इजीली इनको किल करना डिफिकल्ट होता है, एंटीबायोटिक इतनी ज्यादा, अ, इनके अगेंस्ट इफेक्टिव नहीं होती है, हाईली रेजिस्टेंट होते हैं ये, ये चीज ध्यान रखना। अब कॉकस में बैक्टीरिया के अंदर कितनी स्फेरिकल स्ट्रक्चर्स हैं और वो किस अरेंजमेंट में अरेंज है, उसके बेसिस पर हम इसको डिवाइड करेंगे। Monococcus, diplococcus, tetracoccus, streptococcus, sarcinae and staphylococcus. Monococcus का मतलब है कि ये यहाँ पे सिंगल कोकाई आपके पास, सिंगल कॉकस है, एक ही कॉकस है हमारे पास। That means they live alone, वो अकेले रहते हैं, एक एक, एक एक कॉकस आपका इंडिविजुअल रहता है। सबसे मेन आते हैं इनके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल आपको सारे के सारे याद करने पड़ेंगे क्योंकि मैं मिनिमम एग्जाम्पल ही लिखवा रही हूँ, बहुत ज्यादा नहीं लिखवा रही हूँ। जो कंपिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है वो आपको लिखवा रही हूँ। तो मोनोकोकस का एक तो एग्जाम्पल है माइक्रोकोकस बैक्टीरिया, दूसरा एग्जाम्पल है डायालिस्टर न्यूमोसिंटस। डायालिस्टर न्यूमोसिंटस, डायालिस्टर इसका जीनस है, न्यूमोसिंटस क्या है, इसकी स्पीसीज है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना, बायोलॉजिकल नेमिंग के रूल्स को हमने फॉलो कर लिया है। तो मोनोकोकस का मतलब है कि यहाँ पे आपका सिंगल कॉकस रहता है। क्या रहता है? Single coccus. अब बात आती है डिप्लोकोकस। तो डिप्लोकोकस में क्या होता है? कोकाई आर इन पेयर। अब हम कोकाई वर्ड यूज करें क्योंकि एक से ज्यादा हो गए, तो कोकाई किसमें है? पेयर में है। दो आपको कोकाई मिलेंगे, ये देखो डायग्राम के अंदर। तो एग्जाम्पल क्या है, कौन कौन से बैक्टीरिया डिप्लोकोकस होते हैं? जैसे हम कहते हैं ना डिप्लोकोकस निमोनिया, ये जो बैक्टीरिया होता है ये निमोनिया डिजीज कॉज करता है। निमोनिया दो आपके, अ, बैक्टीरिया कॉज करते हैं, डिप्लोकोकस निमोनिया एंड स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। ठीक है, तो ये डिप्लोकोकस है, that means दो कोकाई इसके अंदर है। साथ में आपका निसीरिया जो बैक्टीरिया है ये भी कैसा होता है, डिप्लोकोकस होता है। नेक्स्ट आता है tetracoccus, that means cocci are found in group of four. Cocci चार के ग्रुप में आपको मिलेंगी। तो इसके एग्जाम्पल आ जाता है, मे बी वो इस तरीके से अरेंज हो या मे बी वो ऐसे अरेंज हो, लेकिन कोकाई कितने नंबर में होंगी, चार नंबर में होंगी। इसके एग्जाम्पल आता है माइक्रोकोकस लुटियस। माइक्रोकोकस लुटियस ये किसका एग्जाम्पल है, टेट्राकोकस का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आता है स्ट्रेप्टोकोकस। तो स्ट्रेप्टोकोकस में क्या होता है बेटा, कोकाई जो है वो एक चेन बना लेते हैं, ऐसे एक चेन होती है, बड़ी चेन होती है। और जो स्ट्रेप्टोकोकस जो बैक्टीरिया होते हैं ये मेनली कौन-कौन से डिजीज कॉज करते हैं, रूमेटिक फीवर, मैंने बताया था स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया भी होता है, that means pneumonia भी कॉज करते हैं, pneumonia and even many kinds of meningitis. ये जो डिजीज होते हैं ये किसकी वजह से होते हैं, आपके स्ट्रेप्टोकोकस की वजह से होते हैं। नेक्स्ट आता है सार्सिने। सार्सिने में क्या होता है बेटा, जो कोकाई होते हैं उनकी थ्री डी अरेंजमेंट होती है, थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट हमें देखने को मिलती है। और लगभग लगभग एट टू सिक्सटी फोर या इससे भी ज्यादा जो कोकाई होते हैं वो थ्री डी अरेंजमेंट की फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं। इसका एग्जाम्पल आ जाता है आपका सार्सिना।
ठीक है, तो ध्यान रखना सार्सिने क्या होते हैं, जब कॉकस जो बैक्टीरिया होते हैं वो थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट में आ जाएं तो उनको हम क्या कहते हैं, सार्सिने। और एक कॉकस के अंदर कितने, एक सार्सिने के अंदर आपको कितने कोकाई देखने को मिलेंगे, इनके अंदर कॉकस के अंदर एट टू सिक्सटी फोर या इससे भी ज्यादा कॉकस आपके हो सकते हैं। इसका एग्जाम्पल आ जाएगा आपका सार्सिना। एक वर्ड आता है स्टेफाइलोकोकस, जैसे हम कहते हैं example Staphylococcus albus, Staphylococcus aureus, ये जो बैक्टीरिया है जिनके आगे स्टेफाइलोकोकस वर्ड लगता है, ये शेप के बेसिस पर और नंबर के बेसिस पर लगता है, ऑरियस या स्टेफाइलोकोकस एल्बस। तो जिसके भी आगे स्टेफाइलोकोकस वर्ड लग जाता है, कॉकस का मतलब होता है स्फेरिकल शेप होती है इन बैक्टीरिया की जो सेल्स होती हैं, और स्टेफाइलो का मतलब होता है irregular grouping of the coccus. जो कॉकस होते हैं उनकी इरेगुलर ग्रुपिंग होती है। तो ये तो था हमारा कॉकस की अलग अलग टाइप। तो कॉकस में हमने मेनली क्या देखा कि ये स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया होते हैं, हाईली रेजिस्टेंट होते हैं, और इनके नंबर और अरेंजमेंट के बेसिस पर हमने इनको कैटेगराइज कर दिया मोनोकोकस, डिप्लोकोकस, टेट्राकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, सार्सिने और स्टेफाइलो। ये तो तीन आपकी इजीली हो जाती है, नाम से ही पता चलता है। मेन आपको ये करने हैं तीन। स्ट्रेप्टोकोकस में चेन बनती है, स्टेफाइलोकोकस में इरेगुलर अरेंजमेंट होती है और सार्सिने के अंदर थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट होती है। तो ये तो था कॉकस के बारे में। अब हम आते हैं बैसिलस। बैसिलस की हम टाइप्स करेंगे। तो बैसिलस में एक चीज ध्यान रखना, ये क्या है, they are group of aerobic saprophytic saprophytic sporulating rod shaped bacteria. That means इसके अंदर कैसे बैक्टीरिया आते हैं, एक तो ये एरोबिक होते हैं, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रेस्पिरेशन करते हैं, सैप्रोफिटिक होते हैं, that mean dead and decaying matter पे फीड करते हैं, स्पोरुलेटिंग मीन स्पोर फॉर्मिंग होते हैं, स्पोर बनाते हैं। और जो ज्यादातर जो बैक्टीरिया होते हैं वो कैसे होते हैं बेटा, बैसिलस टाइप के होते हैं। That means it include most of the bacteria, ये ज्यादातर बैक्टीरिया को इंक्लूड करता है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। अब इसमें भी उनके नंबर और अरेंजमेंट के बेसिस पर हम बेसिकली चार टाइप स्टडी करेंगे। सिंगल बैसिलस, नाम से ही पता चल रहा है कि इसके अंदर वन रॉड लाइक स्ट्रक्चर होती है, क्योंकि बैसिलस का मतलब होता है रॉड शेप, ये हम ऊपर पढ़ चुके हैं, तो इसमें वन रॉड लाइक स्ट्रक्चर होती है। इसके एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि आपका ई कोलाई होता है। ई कोलाई जो बैक्टीरिया है वो बैसिलस टाइप का बैक्टीरिया है और उसके अंदर एक ही बैसिलस होता है, ये चीज आप ध्यान रखना।
दूसरा लैक्टोबैसिलस। देखो लैक्टो के आगे बैसिलस वर्ड हमने लगा दिया तो हमें पता चल गया कि ये जो बैक्टीरिया होगा ये कैसा होगा, रॉड शेप का, और इसके अंदर एक ही बैसिलस होता है। सेकेंड आता है डिप्लोबैसिलस। डिप्लोबैसिलस नाम से ही पता चल रहा है कि रॉड शेप स्ट्रक्चर किसमें होंगी, टू नंबर में, that means pair में होंगी। इसके एग्जाम्पल है डिप्लोबैसिलस। डिप्लोबैसिलस एक बैक्टीरिया का भी नाम होता है, ठीक है। स्ट्रेप्टोबैसिलस, जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा था कि इसके अंदर जो बैसिलस होंगे वो चेन में अरेंज होंगे, तो इसका एग्जाम्पल आ जाता है आपका बैसिलस सबटिलिस, जो कॉमन एग्जाम्पल हम लेते हैं Bacillus subtilis and Bacillus anthracis, Bacillus anthracis. Next आता है पैलिसेड बैसिलस। पैलिसेड जो बैसिलस है इसके अंदर क्या होता है बेटा, जो बैक्टीरिया होता है वो ऐसे एक के ऊपर एक प्लेट लाइक मैनर में अरेंज हो जाता है। They are arrange like in stacks, ऐसे एक ग्रुपिंग में स्टैक की तरह अरेंज हो जाते हैं। इसके एग्जाम्पल आता है कॉरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरिये। कॉरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरिये एक ही बैक्टीरिया का नाम है, ये जीनस का नाम है और ये स्पीसीज है जो डिप्थीरिया डिजीज कॉज करता है, कॉरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरिया। तो बेटा ये हमने देखा रोड शेप बैक्टीरिया की अलग अलग टाइप। सिंगल बैसिलस मतलब एक ही रोड लाइक स्ट्रक्चर है, डिप्लोबैसिलस that means दो रोड लाइक स्ट्रक्चर है, स्ट्रेप्टोबैसिलस that means rod shape की एक पूरी की पूरी चेन आपके पास है, और पैलिसेड बैसिलस में जो रोड लाइक स्ट्रक्चर्स है वो एक दूसरे के ऊपर प्लेट लाइक मैनर में अरेंज हो जाती है, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट टाइप आपकी स्पाइरिलम। तो ध्यान से देखना, स्पाइरिलम में क्या होता है बेटा, नाम तो हमें पता ही है कि इनकी जो शेप होती है वो कैसी होगी, स्पाइरल शेप के होंगे, स्पाइरल इन शेप। हमने पीछे डायग्राम भी बनाया था, ऐसी होती है इनकी शेप। लेकिन यहाँ पर एक चीज ध्यान देना, हमने कोकस की भी कई सारी टाइप्स बताई, उनकी अरेंजमेंट और नंबर के बेस पर, बैसिलस की भी बताई, लेकिन जो स्पाइरिलम बैक्टीरिया होते हैं दे अकर सिंगली, वो सिंगली ही रहते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर हम फर्दर टाइप्स नहीं पढ़ेंगे। इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो स्पाइरिलम बैक्टीरिया का एक तो एग्जाम्पल है पूरा का पूरा ग्रुप आपका स्पाइरोकीट बैक्टीरिया का, और एक आते हैं हेलियोबैक्टर, जो बैक्टीरिया आपके पेप्टिक अल्सर, अल्सर कॉज करते हैं, आप नाइन टेंथ क्लास में पढ़ के आए हो, हेलियोबैक्टर, ठीक है। अब थोड़ा सा कई बार एग्जामिनर डिटेल में जाता है तो स्पाइरोकीट के बारे में पढ़ ले, पूछ लेता है, तो एक चीज ध्यान रखना, स्पाइरोकीट में हम किस किस को इंक्लूड करते हैं, एक तो पर्टिकुलर स्पाइरोकीटा को, इसके अलावा ये इसका टाइप जीनस हो गया, इसके अलावा ट्रिपोनीमा, ये भी स्पाइरोकीट्स में ही आता है। बोरेलिया, जो हमने पीछे एग्जाम्पल पढ़ा था, बोरेलिया बर्गडॉर्फेरी, ठीक है, हमने पढ़ा था इलेवन कॉपीज होती है डीएनए की, वो भी एक स्पाइरोकीट है। एंड लेप्टोस्पाइरा, ऐसे कुछ मेंबर्स आपके इंक्लूडेड है स्पाइरोकीट में, ठीक है। अब जनरली पूछते क्या है कि स्पाइरोकीट जो बैक्टीरिया है ये कुछ डिजीज कॉज कर जाते हैं, तो ये कौन कौन से डिजीज कॉज करते हैं, जैसे कि साइफिलिस डिजीज, ये एक बार नीट एग्जाम्स में पूछा गया है, साइफिलिस डिजीज, लाइम डिजीज भी कॉज कर लेते हैं, लाइम डिजीज कॉज करते हैं, yaws and relapsing fever, fever bar bar repeat होता रहता है, रिलैप्सिंग एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद। तो ये जो कुछ डिजीज आते हैं ये किसके सिम्टम्स होते हैं स्पाइरोकीट इन्फेक्शन के, कि साइफिलिस हो जाएगा या कोई लाइम डिजीज हो जाता है वो भी स्पाइरोकीट से होता है, याज होती है या फिर रिलैप्सिंग फीवर आता है। तो ये कुछ डिजीज है जो स्पाइरोकीट के द्वारा होते हैं। तो स्पाइरोकीट आपका कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है, तो इसको भी आपको ध्यान से करना है। नेक्स्ट कैटेगरी आती है बैक्टीरिया की, विब्रियो बैक्टीरिया। विब्रियो जैसा कि नाम से ही हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है कि they are coma shaped. ये कैसे होते हैं, कोमा शेप्ड के होते हैं, और स्पाइरिलम की तरह ये भी सिंगली मिलते हैं, they also live singly, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। और इसका एग्जाम्पल क्या है, एनसीईआरटी में भी हमने पढ़ा था, विब्रियो कॉलरे, जो कॉलरा डिजीज कॉज करता है, ये किसका एग्जाम्पल है, विब्रियो। That means यहाँ पर शेप कैसी है, कोमा शेप के होते हैं। कैसी शेप के होते हैं, कोमा शेप के होते हैं। तो ये तो था basic categorization on the basis of shape. अब हम आते हैं कुछ तीन एडिशनल टाइप्स और हैं बैक्टीरिया की, stalked bacteria, budding bacteria and pleomorphic bacteria. Stalked bacteria किसे कहते हैं बेटा, इनकी शेप होती है कुछ इस तरीके की, नीचे एक स्टॉक आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो they are single celled bacteria. ये कैसे होते हैं, सिंगल सेल्ड बैक्टीरिया होते हैं विद नैरो स्टॉक। नीचे क्या होती है, एक नैरो स्टॉक होती है। इसके एग्जाम्पल क्या है, कोलोबैक्टर। कोलोबैक्टर जो बैक्टीरिया है it is stalked bacteria, ठीक है। एक सिंगल सेल है जिसके नीचे आपको स्टॉक देखने को मिलेगी। सेकंड आता है बडिंग बैक्टीरिया। बडिंग बैक्टीरिया की शेप आपको कुछ इस तरीके की दिखाई देगी अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो।
ऐसे बैक्टीरिया आपको दिखाई देंगे। That means कई जगह पे इसके अंदर ऐसे स्वेलिंग आपको दिखाई दे रही है, that means it is swollen at places, कुछ जगह पे ये स्वोलन हो जाता है। So it give beaded appearance, इसलिए ये कैसी अपीयरेंस देता है? बीडेड अपीयरेंस देता है। ये चीज आप ध्यान रखना, कैसी अपीयरेंस देगा? बीडेड अपीयरेंस देगा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल आ जाता है बेटा रोडो माइक्रोबियम, रोडो माइक्रोबियम। नेक्स्ट आता है प्लियोमॉर्फिक बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया प्लियोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है? मॉर्फिक मतलब मॉर्फोलॉजी, that means अपनी स्ट्रक्चर, एक्सटर्नल अपीयरेंस। यहाँ पर एक्सटर्नल अपीयरेंस में हम बात करेंगे शेप की। और प्लियो का मतलब क्या है कि ये अपनी शेप को चेंज कर सकते हैं। That means bacteria which can change their shape according to the medium, कि उनको कैसा मीडियम दिया जाता है उसके बेसिस पर वो अपनी शेप को क्या कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें राइजोबियम बैक्टीरिया, जो कि लेग्यूमिनस प्लांट की रूट्स में सिम्बायोटिक एसोसिएशन करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन में इन्वॉल्व होता है, तो ये तीन फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है। कौन कौन सी फॉर्म है? X, Y and Z form, ठीक है। तो ये प्लियोमॉर्फिक बैक्टीरिया है। कैसा बैक्टीरिया है? प्लियोमॉर्फिक। तो ये तो बेटा हमारा कैटेगराइजेशन था on the basis of shape. अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं, types of bacteria on the basis of flagella. Flagella का नंबर और फ्लैजिला की बेस, पोजीशन के बेसिस पर हम इसमें कई सारे टाइप्स पढ़ेंगे। सबसे पहले टाइप आ रही है ए ट्राइकस। बेटा ट्राइकस वर्ड यूज हो रहा है फ्लैजिला के लिए, और ए वर्ड का मतलब होता है without, that means they are without flagella. ऐसे बैक्टीरिया जिनमें फ्लैजिला होते ही नहीं है, that means they non motile होते हैं। कैसे होते हैं? Non motile. इसके एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, मैं दोबारा बोल रही हूँ, एग्जाम्पल आपको अच्छे से याद करने पड़ेंगे। एक एग्जाम्पल है माइक्रोकॉकस और दूसरा एग्जाम्पल है पास्चुरेला। एग्जाम्पल देकर के ही एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि इसके अंदर फ्लैजिला के बेसिस पर कैसी अरेंजमेंट है। सेकंड टाइप आती है आपकी, ये तो हमने पढ़ा फर्स्ट टाइप, अब सेकंड टाइप हम लेते हैं मोनोट्राइकस। मोनो का मतलब क्या होता है? सिंगल, that means एक ही फ्लैजिला होता है। अब जो आपका बैक्टीरिया है अगर उसके ऊपर एक ही फ्लैजिला है, ठीक है, तो that means एक ही फ्लैजिला होगा और वो भी एक ही एंड की तरफ होगा। किसकी तरफ होगा? एक ही एंड की तरफ होगा, ठीक है। That means one flagella on one end. इसका एग्जाम्पल आता है आपका विब्रियो कॉलरे, जो कॉलरा डिजीज कॉज करता है, विब्रियो कॉलरे, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है इसका स्यूडोमोनास, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान से करना इसके एग्जाम्पल। तीसरे एग्जाम्पल आता है थायोबैसिलस।
तो they are monotrichous. अब हम आते हैं नेक्स्ट टाइप एम्फीट्राइकस। एम्फीट्राइकस का मतलब क्या होता है, है तो single single flagella with single single flagella, लेकिन दोनों एंड्स पे प्रेजेंट है। मतलब बैक्टीरिया के दो एंड है, इस एंड पे भी फ्लैजिला है और इस एंड पे भी फ्लैजिला है। मोनोट्राइकस में क्या था, सिर्फ एक ही एंड पे फ्लैजिला था, ठीक है। तो एम्फीट्राइकस के एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल मैं फिर से बोल रही हूँ, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद करना। नाइट्रोसोमोनाज। एग्जामिनर कैसे पूछेगा, स्यूडोमोनाज में कैसी कंडीशन है, तो आपको पता होना चाहिए मोनोट्राइकस है, नाइट्रोसोमोनाज एम्फीट्राइकस है। ऐसे ही एक कैटेगरी आती है सिफेलोट्राइकस, ठीक है। इसमें क्या होता है, बंच ऑफ फ्लैजिला होता है, एक पूरा बंच होता है, ग्रुप होता है, लेकिन ये बंच जो है एक ही एंड पे प्रेजेंट होता है, एट वन एंड, ठीक है। ये से जैसे ये बैक्टीरिया है, एक एंड पे पूरा बंच है फ्लैजिला का, लेकिन फ्लैजिला होंगे कहाँ पे, एक ही एंड पे होंगे, दूसरे एंड पे नहीं होंगे। इसके एग्जाम्पल है आपके माइकोबैक्टीरियम, जो ट्यूबरकुलोसिस कॉज करता है, माइकोबैक्टीरियम एंड कॉरिनीबैक्टीरियम। इनके अंदर इन बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो एक ही एंड पे पूरा बंच ऑफ फ्लैजिला आपको देखने को मिलेगा। इसी तरीके से एक कंडीशन आती है लोफोट्राइकस। लोफोट्राइकस में क्या होता है, bunch of flagella at both ends, दोनों एंड्स पे आपका पूरा का पूरा बंच होता है। That means ये आपका बैक्टीरिया है तो इसके इस एंड पे भी बंच होता है फ्लैजिला का और दूसरे एंड पे भी क्या होता है, बंच होता है फ्लैजिला का, ठीक है। इसके एग्जाम्पल आ जाएंगे बेटा आपका स्पाइरिलम वॉल्यूटेंस, स्पाइरिलम वॉल्यूटेंस। जैसे एनसीईआरटी में भी हमने जब स्पाइरल बैक्टीरिया का डायग्राम बनाया था तो हमने क्या दिखाए थे बेटा, इस एंड पे भी फ्लैजिला दिखाए थे और इधर भी हमने फ्लैजिला को रिप्रेजेंट किया था। तो ये कैसी कंडीशन है, लोफोट्राइकस है। कैसी है, लोफोट्राइकस, ठीक है। नेक्स्ट आती है पेरिट्राइकस। That means एक फ्लैज आपका बॉडी है, अ, बैक्टीरिया की और उसकी बॉडी के पूरी बॉडी पे आपको फ्लैजिला देखने को मिले। That means flagella are found on whole body. तो ये कंडीशन कहलाती है बेटा आपकी पेरिट्राइकस। इसके एग्जाम्पल है ई कोलाई, ई कोलाई जो बैक्टीरिया है। दूसरे एग्जाम्पल है साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी। और तीसरे एग्जाम्पल है क्लॉस्ट्रीडियम टेटेनाई, जो टेटनस डिजीज कॉज करता है। तो ये था आपका दूसरा टॉपिक। अब एक छोटा सा तीसरा टॉपिक और ले लेते हैं, दो मिनट का है, साइज ऑफ बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया का साइज जो होता है हाईली वेरिएबल होता है। नॉर्मली अगर हम देखें तो they are two to two point six micrometer long, two से two point six micrometer long होते हैं and one point one to one point five micrometer wide होते हैं। वन पॉइंट वन से वन पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर क्या होता है, वाइड होते हैं। अब एक जनरली एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है कि स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया कौन सा है, तो स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया है हमारा डायालिस्टर न्यूमोसिंटस, डायालिस्टर न्यूमोसिंटस। ये जो बैक्टीरिया है सबसे छोटा बैक्टीरिया है, इसका साइज होता है 0.15 माइक्रोमीटर का होता है ये। और अगर आपसे पूछे लार्जेस्ट बैक्टीरिया, तो लार्जेस्ट सबसे बड़ा एरिया वाइज अगर हम देखें तो वो है एपिलोपिसियम फिसलसोनी, एपिलोपिसियम फिसलसोनी, ठीक है। ये होता है आपका 600 माइक्रोमीटर का सबसे लार्जेस्ट बैक्टीरिया है। लेकिन अगर हम बात करें लार्जेस्ट फिलामेंटस बैक्टीरिया, फिलामेंटस का मतलब होता है लॉन्ग थ्रेड लाइक, तो लंबाई में अगर हम ऐसे देखें तो उसमें सबसे लार्जेस्ट कौन है, तो वो है आपका बैगियाटोआ मिराबिलिस, बैगियाटोआ मिराबिलिस। ये होता है बेटा फ्यू मिलीमीटर का, क्योंकि इसकी लेंथ ज्यादा है। लेंथ में तो आपका बड़ा है बैगियाटोआ, लेकिन वैसे लार्जेस्ट पूछे तो कौन सा है, एपिलोपिसियम फिसलसोनी, ठीक है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। इसके आगे का बेटा हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे।